साथियों, अब मैं देश के किसानों को याद दिलाऊंगा, यूरिया की, याद करिए, साथ आठ साल पहले, यूरिया का क्या होता था, क्या हाल था? रात रात बर किसानों को यूरिया के लिए कतारों में खड़े रहना पड़ता था, कई सच नहीं है, कई स्थानों पर यूरिया के लिए किसानों को लाटी चाग की खबरें आम तोर पर आती रहती थी, यूरिया की जम करके काला बजारी होती थी, होती थी की नहीं होती थी, किसान की फसल खाद की किल्लत में बरबाद हो जाती थी, लेकिन इन लोगों का दिल नहीं पसीश्ता था, क्या एक किसानों पर जुल्म नहीं था, अत्याचार नहीं था, आज मैं ये देखकर हरान हूँ, कि इन जिन लोगों की वज़त से ये परिस्तित्य पैदा हुई, वो आज राज नीति के नाम पर खेती करने निकल पड़े हैं, साथ क्यों, क्या यूरिया की दिक्कत का पहले कोई समाधान नहीं था, अगर किसानों के दुख दर्द, उनकी तकलिफों के प्रती, जराभी सम्वेजना होती, तो यूरिया की दिक्कत होती ही नहीं, हमने ऐसा क्या किया, कि सारी परेशानी खत्म हो गई हैं, आज यूरिया की किल्लत की खबरे नहीं आती, यूरिया के लिए किसानों को लाठी नहीं खानी पड़ती, हमने किसानों की इस तकलिफों को दूर करने के लिए पूरी इमानदारी से काम किया, हमने काला बजारी रोकी, सक्त कदम उठाए, ब्रस्टा चार पन नकेल कसी हमने सुनिश्चित किया कि यूरिया किसान के खेत में ही जाए इन लोगों के समय में सबसीडी तो किसान के नाम पर चड़ाई जाती थी लेकिन उनका लाब कोई और लेता था हमने ब्रस्टा चार के जुगल बंदी को भी बंद कर दिया हमने यूरिया की सो प्रतिशन निम कोटिंग की देश के बड़े बड़े खात कारखाने जो तकनीक पुरानी होने के नाम पर बंद कर दिये गए थे, उन्हें हम फिर से शुरू करवा रहे हैं अगले कुछ साल में, यूपी के गोड़कपूर में, बिहार के बरोनी में, जारखन के सिंद्री में, ओडिसी के ताल्चेर में, तेलंगना के रामा गुंदम में, आधुनिक फर्टिलाजर प्लांट्स शुरू हो जाएंगे पच्चास साथ हजार करोड रुपिये सिर्फ इस काम के लिए खर्च किये जा रहे हैं ये आधुनिक फर्टिलाजर प्लांट्स रोजगार के लाखों नए अवसर परदा करेंगे भारत को यूरिया उत्पादन में आत्मनिर भर बनाने में मदद करेंगे दूसरे देशों से यूरिया मंगाने पर भारत के जो हजारो करोड रुपिये खर्च होते हैं उन्हें कम करेंगे साथ क्यों इन खात कारखानों को सुरू करने से इन लोगों को पहले कभी किसी ने रोका था किसी ने मनाने किया था किसी ने नहीं कहा था नहीं टगना और जी मत लगाओ किसानों के प्रती निष्ठा भी नहीं थी किसान से जूठे वाइदे करने वाले सत्ता में आते रहो जूठे वाइदे करते रहो मलाई खाते रहो यही इन लोगों का काम रहा है साथियों अगर पुरानी सरकारों को चिंता होती तो देश में सो के करीब बड़े सिंचाई प्रोजेक्ट दसकों तक नहीं लटकते बाद बनना शुरू हुआ तो पची सो साल तक बनी रहा है बाद बन गया तो नहरे नहीं बनी नहरे बन गई तो नहरों को आपस में जोडा नहीं गया और इसमें भी समाएं और पैसे दोनों की जम करके बरबादी की गई अब हमारी सरकार हजारों करोर रुपिये खर्च करके इन सीचाई परियोजनाओं को मिशन मोड में पुरा करने में जुटी है ताकि किसान के हर खेत में पानी पहुचाने की हमारी इच्छा पुरी हो जाए जोसरो जोसरो प्रुपिये खशल पानी